हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Nainschool पर हार्दिक स्वागत है। सावधान, जागो पेंशनर्स जागो। आखिर ये टाइटल मैंने क्यों रखा है? देखिए, पेंशनर्स पेंशन लेते रहते हैं, उनके अकाउंट में आती रहती है, लेकिन उनको ये पता नहीं होता है कि हमें पेंशन कम मिल रही है या सही मिल रही है। देखिए, आज जो युग है वो डिजिटल युग है। आप अपनी पेंशन चेक कर सकते हैं कि आपको जितना एंटाइटलमेंट है, जितना ऑथराइजेशन है, क्या आपको उतनी ही पेंशन मिल रही है या उससे कम मिल रही है। चाहे कोई भी सर्कुलर आए 555, 570, 666, लेकिन आपको पता होनी चाहिए कि हमारी पेंशन कितनी होनी चाहिए और हमें कितनी मिल रही है। ऐसा ही केस आज मैं एक आपके सामने लेके आया हूं, जहां पर पेंशनर्स को हर महीने लगभग चौदह हज़ार रुपये कम पेंशन मिल रही है। आखिर ऐसा क्यों हुआ? और ये आज से नहीं, सालों से उनको ये चूना लगा आ रहा है, लेकिन जब जागो तभी सवेरा। देखिए, वो अब जो है समाधान चाहते हैं इसका, और मैंने उनको पूरा डाटा बताया है और उनका समाधान भी उनको बता दिया है। तो आज अपने इस वीडियो में हम इस तरह की एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, मेरे पास उनका मैसेज आता है, तो देखिए मैंने उनसे पूछा कि आपकी सर्विस कितनी है। देखिए, उनकी सर्विस तेईस मई थी, यानी रिक्रूटमेंट से ही वो जो है उनको इनवैलिड आउट हो गए थे। मुझे disabilitypension 40% मिलती है, मैं ट्रेनिंग पीरियड में बोर्ड आउट हो गया था। जब मैं बोर्ड आउट हुआ था तब मुझे पीपीओ मिला था, और अभी माइग्रेशन होने के बाद नवंबर 2023 में एसएमएस के द्वारा मुझे नया पीपीओ नंबर दिया गया है। उसके बाद देखिए, मैंने जो उनकी जानकारी थी उस जानकारी के आधार पर मैंने उनका सर्कुलर 555 वहां पर गया मैं, जैसा उन्होंने मुझे बताया कि देखिए उनको 9000 प्लस डीएडीआर यानी 12780 रुपये जो है मिल रहे हैं हर महीने। लेकिन जब मैं उनका देखता हूँ यहाँ पर टेबल नंबर 7 मैंने उनकी चेक की सर्कुलर नंबर 555 में, यानी OROP 1 में, तो देखिए 5388 बैठती थी। देखिए यहाँ पर ये उनका सर्विस एलिमेंट है और डिसेबिलिटी एलिमेंट जो है उनका वो 1755 रुपये बैठ रहा था। अब बात करते हैं, उन्होंने बताया कि देखिए बहुत से ऐसे मेरे ग्रुप में हैं जिनको अभी रिटायरमेंट हुए हैं, लेकिन उनको 24 से पच्चीस हज़ार रुपये पेंशन मिल रही है। तो देखिए मुझे उनका पूरा डाटा चेक करना था, तो देखिए मैंने उनका OROP 1, फिर सेवन सी पी सी और उसके बाद OROP2 का डाटा मैंने निकाला। देखिए OROP2 में जो उनका सर्विस एलिमेंट है वो तेरह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये है, वहीं डिसेबिलिटी एलिमेंट चार हज़ार एक सौ चालीस रुपये है। टोटल अट्ठारह हज़ार बीस रुपये उनको जो है बेसिक पेंशन के रूप में मिलना चाहिए, और उस पर डी एल डी आर लगाकर आप देखेंगे छब्बीस हज़ार तीन सौ नौ रुपये उनका बनता है। देखिए यहाँ पर ये टेबल मैंने इसी आधार पर बनाई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं सर्कुलर 555 सर्विस एलिमेंट उनका जो बनता है वो बनता है 5388 और डिसेबिलिटी एलिमेंट बनता है उनका 1755।
जब हम इसमें देखिए 2.57 का मल्टीप्लाई करेंगे सेवन सीपीसी में तो वो बनता है तेरह हज़ार आठ सौ सैंतालीस रुपये और चार हज़ार पाँच सौ दस रुपये। और circular 666 में टेबल नंबर सात और टेबल नंबर 93 अगर मैं देखता हूं तो उनको देखिए जो सर्विस एलिमेंट है वो बनता है तेरह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये और डिसेबिलिटी एलिमेंट बनता है चार हज़ार एक सौ चालीस रुपये। टोटल मिला के अट्ठारह हज़ार बीस रुपये उनको जो है उनकी बेसिक पेंशन के रूप में service element plus disability element के रूप में मिलना चाहिए, लेकिन उनको मिल रहा है मात्र नौ हज़ार रुपये, यानी उनका आधा जो है उनको मिल रहा है, मिल रहा है बारह हज़ार कुछ मिलना चाहिए छब्बीस हज़ार रुपये। यानी कुल मिला के अगर हम देखें तो यहाँ पर उनको जो है हर महीने लगभग चौदह हज़ार रुपये नुकसान है। और अब उनका समाधान क्या है, देखिए उन्होंने एक रिकॉर्ड को लेटर भी लिखा है, वो भी मैं आपके साथ दिखाने वाला हूं अभी। देखिए ये वो लेटर है जो उन्होंने रिकॉर्ड ऑफिसर को लिखा है कि देखिए मैं इस टाइम रिटायर हुआ था, इनवैलिड आउट हुआ था, बोर्ड आउट किया गया था, मुझे 40% मेरी डिसेबिलिटी थी और मेरे को जो अभी मात्र जो है बारह हज़ार सात सौ अस्सी रुपये जो है पेंशन मिलती है, जबकि जो मेरे साथ वाले अभी रिटायर हुए हैं सेम लेंथ ऑफ सर्विस में तो देखिए उनको चौबीस से पच्चीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं। उन्होंने अपनी पूरी जानकारी दी, उन्होंने बताया कि देखिए हमने pcda इलाहाबाद से भी बात की, उन्होंने बताया कि देखिए आप अपने रिकॉर्ड ऑफिस बात करें। तो देखिए अब समाधान क्या बचता है, मैंने उनको बताया कि आपके पास समाधान है, आप सीपी ग्राम पर यह कंप्लेंट डालिए। आज उनकी ये कंप्लेन सीपी ग्राम पर डाली जाएगी और वेट किया जाएगा कि सी, जो सीपी ग्राम है उससे क्या रिस्पॉन्स मिलता है। देखिए सीपी ग्राम पर आजकल काफ़ी जल्दी जो है रिस्पॉन्स आने लगे हैं और काफ़ी तकनीकी और समग्र रूप से सीपी ग्राम काम कर रहा है। तो देखिए हम उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्द इनको जो इनका रुका हुआ पैसा है वो भी मिल जाएगा और जो उनकी पेंशन में विसंगति है देखिए वो भी सुधर जाएगी। तो आप भी सावधान रहिए, सतर्क रहिए। अगर आपको नहीं पता है आपका एंटाइटलमेंट कितना है तो ज़रूर चेक करें, आप अपनी डॉक्यूमेंट्स के साथ अपनी चीज़ें बताएं और आपको बता दिया जाएगा कि आपकी पेंशन कितनी मिल रही है, क्या आपको सही मिल रही है या नहीं मिल रही है। देखिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल Nainschool पर मैसेज कर सकते हैं, गाइडेंस प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि आप वहां पर जाकर अपनी जानकारी शेयर जरूर करें। अगर शेयर नहीं करेंगे तो देखिए कोई भी आपको कुछ जानकारी नहीं दे पाएगा। तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट खबर। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।